हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? आपके अपने यूट्यूब चैनल पर मैं रवि आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, प्राचीन भारत के इतिहास में आज हम लोग कवर करेंगे गुप्त काल। गुप्त काल में हम लोग 320 से लेकर 520 ईस्वी तक जितने महत्वपूर्ण घटना घटे हुए हैं गुप्त काल में, उसको हम लोग कवर करेंगे। और आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से जो जो इम्पोर्टेंट है वह इसमें इंक्लूड किया गया है और आपके एग्ज़ाम में कहीं ना कहीं पूछने जाने की हाई प्रोबेबिलिटी है। तो आप लोग भली भांति जानते हैं कि प्राचीन भारत के इतिहास से पाँच से छः क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पाँच से छः क्वेश्चन अगर आप सही कर लेते हैं तो अपने आप में बहुत बड़ा बात है। आप लोग जानते हैं कि एक एक नंबर से आपका सिलेक्शन होता है, अगर एक नंबर कम हो जाता है तो आपका सिलेक्शन नहीं होता है। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम लोग गुप्त काल की ओर आते हैं। तो देखिए, गुप्त वंश के संस्थापक थे, कौन थे गुप्त वंश के संस्थापक? तो गुप्त श्रीगुप्त, गुप्त वंश के संस्थापक श्रीगुप्त। ठीक है, अब आते हैं कि गुप्त वंश के बारे में पढ़ने से पहले मैं बता दूं, गुप्त काल में दोस्तों महत्वपूर्ण सात शासक हुए थे। तो पहला श्रीगुप्त, दूसरा दूसरा दोस्तों घटोत्कच, उसके बाद चंद्रगुप्त प्रथम। चंद्रगुप्त प्रथम को दोस्तों गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। उसके बाद समुद्रगुप्त चौथे नंबर पे, पांचवें नंबर पे चंद्रगुप्त द्वितीय, उसके बाद छठे नंबर पे कुमारगुप्त प्रथम और सातवें नंबर पे स्कंदगुप्त। ठीक है, तो गुप्त वंश में ये सात महत्वपूर्ण राजा हुए थे। ठीक है दोस्तों, आइए हम ऑब्जेक्टिव की ओर आते हैं। तो श्रीगुप्त द्वारा उपाधि धारण श्रीगुप्त किए थे आदिराज, आदिराज, उसके बाद महाराज। तो श्रीगुप्त ने दो उपाधि धारण किए हुए थे, आदिराज और महाराज। तो ये आप याद रखिएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट की ओर आते हैं। मंदिरों का निर्माण शुरू हुआ था, तो किस समय मंदिरों का निर्माण शुरू हुआ था? तो दोस्तों गुप्त काल में मंदिरों का निर्माण शुरू हुआ था। चलिए नेक्स्ट है, दशमलव प्रणाली की शुरुआत हुई थी। तो गुप्त काल में दशमलव प्रणाली की शुरुआत हुई थी। ठीक है, और इससे पहले ये हम बता दें कि हम लोग प्रागैतिहासिक काल, सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक काल, प्राचीन धार्मिक आंदोलन में बौद्ध और जैन धर्म के बारे में पढ़े हैं। उसके बाद मौर्य काल के बारे में पढ़े हैं। उसके बाद हम लोग आज गुप्त काल की ओर आए हैं। इसके बाद हम लोग प्राचीन भारत को समाप्त करेंगे, उसके बाद मध्यकालीन की ओर आएंगे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आधुनिक की ओर आएंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो subscribe, like और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करेंगे। दोस्तों बेहतर है कि दस किताब पढ़ने से बेहतर है एक किताब को पढ़े और उसको दस बार पढ़े, और अगर उसमें से अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए तो किसी का गलती हो जाए, लेकिन आपका गलती नहीं होना चाहिए। देखिए आपका सिलेक्शन कैसे नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट है, मंदिरों, मंदिरों निर्माण कला में विमान शैली का प्रचलन हुआ था। मंदिरों चोल वंश, चोल वंश में जो कि यह प्रचलन हुआ था। चलिए नेक्स्ट है चरक थे, तो आपके एग्जाम में सीधे डायरेक्टली क्वेश्चन बन जाएंगे। चरक थे तो चरक क्या थे? आयुर्वेद के जनक थे चरक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है राष्ट्रीय पंचांग आधारित है। राष्ट्रीय पंचांग किस पे आधारित है? तो शक सामंत पे राष्ट्रीय पंचांग आधारित है, ठीक है दोस्तों। और इससे पहले वाले अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जा रहा है, वहां से देख लीजिएगा। और दोस्तों अगर Facebook पेज पे हमको जुड़ना चाहते हैं तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जा रहा है, वहां से आप Facebook पेज से हमारे से जुड़ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है गुप्त वंश की जानकारी प्राप्त होती है, तो वायु पुराण में गुप्त वंश की जानकारी प्राप्त होती है। चलिए नेक्स्ट है सिल्क मार्ग को आरंभ करा, कराया था, तो सिल्क मार्ग को आरंभ किसने कराया था? तो कनिष्क ने सिल्क मार्ग को आरंभ कराया था। चलिए नेक्स्ट है कुषाण वंश का अंतिम शासक था, तो वासुदेव था। कुषाण वंश का अंतिम शासक वासुदेव था। चलिए हम लोग दोस्तों ऑब्जेक्टिव पढ़ रहे हैं, इसके बाद हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे सब पर। चलिए नेक्स्ट है समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? तो हरिसेन था समुद्रगुप्त का दरबारी कवि। दोस्तों समुद्रगुप्त द्वारा उपाधि धारण किए हुए थे समुद्रगुप्त। परा, ये अपन लिख देता हूं दोस्तों, पराक्रमांक, प्रमा, पराक्रमांक की उपाधि धारण किए हुए थे। और श्री, श्री विक्रम, सॉरी श्री, एक मिनट दोस्तों, श्री विक्रमक की उपाधि धारण किए हुए थे, ठीक है। चलिए और दोस्तों समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन बोला जाता है, ठीक है। समुद्र को क्या बोला जाता है? भारत का नेपोलियन बोला जाता है समुद्रगुप्त को, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है प्रसिद्ध चीनी बौद्ध यात्री फाहियान आया था, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था, ठीक है दोस्तों। चंद्रगुप्त प्रथम नहीं है, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था और पांचवी शताब्दी में आया था। कब आया था? तो पांचवी शताब्दी में चीनी यात्री फाहियान आया था। चलिए नेक्स्ट है विक्रम संवत प्रारंभ हुआ था, तो अंठावन बीसी में विक्रम जो कि सामंत प्रारंभ हुआ था अंठावन बीसी यानी ईसा पूर्व में। चलिए नेक्स्ट है चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी दूसरी राजधानी बनाया, तो उज्जैन को अपनी दूसरी राजधानी चंद्रगुप्त द्वितीय बनाते हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय का जो उपाधि है मैं बता देना चाहता हूं, चंद्रगुप्त द्वारा उपाधि धारण किए हुए थे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की, ठीक है दोस्तों, विक्रमादित्य, विक्रमादित्य की उपाधि धारण किए हुए थे और विक्रमांक, विक्रमांक की उपाधि धारण किए हुए थे चंद्रगुप्त द्वितीय। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। चलिए हम लोग आते हैं नेक्स्ट की ओर। नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक था तो कुमार गुप्त नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक थे। आते हैं कुमार गुप्त द्वारा उपाधि क्या धारण किए हुए थे कुमार गुप्त। चलिए कुमार गुप्त दोस्तों महेंद्रा, महेंद्रा द्वितीय, महेंद्रा द्वितीय की उपाधि धारण किए हुए थे कुमार गुप्त। उसके बाद एक और उपाधि है शक्र, शक्रा द्वितीय, शक्रा द्वितीय की उपाधि धारण किए हुए थे कुमार गुप्त। ठीक है, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट में। दोस्तों नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक थे ये। चलिए गुप्तकालीन रजत एवं स्वर्ण मुद्राओं का नाम रूप, रूपक और दीनार था। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, गुप्तकालीन रजत एवं स्वर्ण मुद्राओं का नाम क्या था, तो रूपक और दीनार था। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट की ओर आते हैं। तो नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त किया था, तो आप सभी जानते हैं कि बख्तियार खिलजी द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय के नष्ट किया गया था। ऐसा कहा जाता है कि दो मही दो महीना तक उसमें का जो पुस्तक था वो जलते रह गया था। तो बख्तियार खिलजी द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय का को नष्ट किया गया था और बख्तियार खिलजी मोहम्मद गौरी के सेनापति था बख्तियार खिलजी। इसके बाद हम लोग मध्यकालीन में पढ़ेंगे मोहम्मद गौरी के बारे में, कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे और जितने महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव पॉइंट निकलेंगे वहाँ हम लोग चर्चा करेंगे मध्यकालीन में। चलिए नेक्स्ट है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की तो किसने की थी, तो पाल वंश के शासक धर्मपाल ने विक्रम, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। कब की थी, तो सात सौ सत्तर से लेकर आठ सौ दस ईसा पूर्व सॉरी ईस्वी में की थी। चलिए नेक्स्ट है, गुप्त का गुप्त काल की राजकीय भाषा क्या थी, तो संस्कृत थी। गुप्त काल की राजकीय भाषा संस्कृत थी। चलिए भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है, तो गुप्त काल को भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट की ओर आते हैं। चीनी यात्री हेनसांग जिसके शासनकाल में भारत आया था, किसके, यहाँ पे किसके होगा दोस्तों, किसके, किसके शासनकाल में भारत आया था, तो हर्षवर्धन के शासनकाल में चीनी यात्री हेनसांग भारत आया था। और फाह्यान कब भारत आया था, किसके शासनकाल में, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में फाह्यान आया था। चलिए नेक्स्ट है, हेनसांग द्वारा लिखित पुस्तक थी तो सी यू की, इसको याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, हर्षवर्धन का दरबारी कवि था तो बाणभट्ट हर्षवर्धन का दरबारी कवि था। चलिए नेक्स्ट है, पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? तो सही सिंह गुप्त सिंह विष्णु पल्लव वंश के संस्थापक था। चलिए पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को 634 ईस्वी में पराजित किया था। तो कहाँ किया था? तो नर्मदा नदी के किनारे किया था पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को पराजित। चलिए कुछ और पॉइंट है दोस्तों हम लोग देख लेते हैं ताकि हम लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन नहीं छूटे। और दोस्तों यह वीडियो कैसा लग रहा है हमको जरूर कमेंट में आप बोलिएगा। चलिए नेक्स्ट है, पल्लव की राजधानी थी, कहाँ थी दोस्तों पल्लव की राजधानी? कांचीपुरम थी। कांचीपुरम कहाँ पड़ता है? तमिलनाडु में पड़ता है कांचीपुरम। चलिए नेक्स्ट है, राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक कौन थे? तो दंती दुर्ग राष्ट्रवंश के सॉरी राष्ट्रकूट कूट के वंश के संस्थापक थे। चलिए नेक्स्ट है, राष्ट्रकूट वंश के राजधानी थी तो मान्य खेट, मान्य खेट राष्ट्रकूट वंश के राजधानी थी। चलिए नेक्स्ट है, चालुक्य की राजधानी थी तो वातापी, चालुक्य की राजधानी थी वातापी, तो आसानी से याद कर सकते हैं। एक बार में दोस्तों याद नहीं होता है तो दो बार तीन बार चार बार देखेंगे तो जरूर याद हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, चोल वंश का अंतिम राजा था तो राजेंद्र तृतीय चोल वंश का अंतिम राजा था। चलिए नेक्स्ट है, कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना की तो किसने की? तो तैलप द्वितीय ने कल्याणी चालुक्य वंश की स्थापना की। चलिए नेक्स्ट है, नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध थे तो चोल नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध थे। चलिए नेक्स्ट है, स्थानीय स्वशासन विशेषता थी तो स्थानीय स्वशासन विशेषता थी चोल वंश की थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, ह्यूनो का पहला शासक था तो तो तोड़मान, ह्यूनो का पहला शासक कौन था? तो तोड़मान। यही दोस्तों छोटे छोटे प्रश्न बनते हैं और आप कहीं ना कहीं जानते हुए भी गलती कर देते हैं। अगर जानते हुए प्रश्न अगर गलती करेंगे तो आप अपने खुद अपने आप बाहर निकल रहे हैं, ना कि आपको आयोग बाहर निकाल रहा है। आक्रमण हुआ था तो स्कंद गुप्त के समय चार सौ पचपन ईस्वी में ह्यूनो का आक्रमण हुआ था। ह्यूनो का आक्रमण कब हुआ था? स्कंद गुप्त के समय 455 ईस्वी में ह्यूनो का आक्रमण हुआ था। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट है, वराह वराह मी मिहिर थे तो खगोलविद थे। वराह मी क्या थे? तो ऐसे ही पूछ दिया जाएगा, वराह मी क्या कौन थे? तो खगोलविद थे। चलिए नेक्स्ट है, संगम युग का महान शासक था तो करिकाल, करिकाल संगम युग का महान शासक था। और संगम का तात्पर्य होता है कवियों की गोष्ठी, कवियों की गोष्ठी। चलिए नेक्स्ट है, प्रथम और द्वितीय संगम, संगम हुआ था, प्रथम और द्वितीय संगम हुआ था तो मदुरै, मदुरै में हुआ था और कपाटपुरम में हुआ था। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर के सम, आ, का संबंध है, तो चोल से तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर का संबंध है। ठीक है, तो ये कई बार एग्जाम में बन गए हैं प्रश्न। चलिए नेक्स्ट है, कोपम, कोपम की लड़ाई किसके, किस के बीच हुई थी? तो पश्चिमी चालुक्य, पश्चिमी चालुक्य दोस्तों और चोल के बीच हुई थी। ठीक है, पश्चिम बुझा नहीं रहा। ठीक है दोस्तों, चलिए तो किसके बीच हुई थी? तो पश्चिमी चालुक्य और चोल के बीच हुई थी। चलिए नेक्स्ट है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना कौन किया था? तो धर्मपाल ने विक्रम विश्वविद्यालय की स्थापना किए थे। चलिए नेक्स्ट है, विदेशी यात्री में से कौन अछूतों की सबसे लंबी सूची प्रस्तुत करता है? तो अल्बरूनी विदेशी यात्रियों में सबसे आ, आ, सबसे लंबी सूची प्रस्तुत करता है। ठीक है दोस्तों, तो गुप्त वंश से या गुप्त काल से इतने महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछने की संभावना है और आप इसको एक से दो बार तीन बार जितना बार हो सके यह वीडियो को देखें तो आपके पूरे दिमाग में पूरे कवर हो जाएंगे और आप लोग रिवीजन के तौर पर इसको समझें और दस बुक से बढ़िया है कि एक बुक को ही पढ़े और उसको बार बार पढ़े। चलिए दोस्तों, हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और यह वीडियो कैसा लगा हमको जरूर कमेंट में कहिएगा। Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।